नमस्कार छात्रों, कैसी हो? ठीक ही होगी। तुम और मैं मतलब हम ग्यारहवीं कक्षा में पहली बारी मिलने वाले हैं, फिर भी साला में नहीं तो कोई बात नहीं। कोविड नाइन्टीन के मुताबिक हम यूट्यूब वीडियो के द्वारा हम पढ़ेंगे। तो आज मैं आपके सामने ग्यारहवीं कक्षा की जो पहली कविता है पद साधो देखो जग बौराना पढ़ाने वाली हूँ, जिनके रचयिता कबीर जी है। वो भक्तिकालीन निर्गुण संत कवि है। थोड़ा सा उसका परिचय दूँ तो उनका जन्म सन उन्नीस सौ तेरह अठानबे ईस्वी सन में काशी वाराणसी में हुआ और उनकी मृत्यु सन पंद्रह सौ अठारह में हुई। एक दृष्टि से देखिए तो बचपन से ही बहुत दुखी थे, क्योंकि वो बचपन से ही अनाथ हो गए थे, क्योंकि उसके बारे में भी एक कथा प्रसिद्ध है कि आ, उसको जब वो छोटे थे तब एक टोपरी में रखकर तालाब में उसको फेंक दिया था। लेकिन नीरू और नीमा नामक जो जुलाहा दंपति, जुलाहा मतलब कि जो कपड़े को बुनते हैं ना उसके जुलाहा कहा जाता था, वो निसंतान थे और सद्भाग्यवश उसको भी संतान की चाह थी और तालाब में उस टोपली में उस छोटे बच्चे को तैरते हुए देखकर वो उठा लेते हैं, उसका पालन पोषण करते हैं और वो उसका माता पिता बन जाते हैं। और वो एक दृष्टि देखिए तो वो निरक्षर थे, लेकिन ढाई अक्षर मानव प्रेम का पढ़कर वो पंडित हो जाते थे। भक्ति काली निर्गुण संत कवि में वो सर्वोपरि थे, क्योंकि उनकी रचना ही ऐसी थी। उतना ही नहीं, उनकी जो भाषा है पद लिखने में वह सधुकड़ी थी, मतलब बोलने में उसमें सहजता और सुबुद्धता थी, गम्यता थी। और उन्होंने अपनी रचना में अधिकांशतः अपने समय में व्याप्त जाति पाति का भेदभाव, ज्ञातिवाद, अवतारवाद, धार्मिक बाह्य आडंबर, धर्म के बारे में भेदभाव, साथ साथ मूर्ति पूजा आदि का ठोस खुलकर विरोध किया है। प्रस्तुत रचना में भी कबीर जी ने ठीक ऐसी बात लेकर उन्होंने खुलकर विरोध किया है। धर्मों के बारे में यहाँ पर झगड़ते हैं लोग, साथ साथ धर्म के बारे में बाह्य आडंबर होता है, ज्ञातिवाद होता है, अवतारवाद, पत्थर की पूजा, मूर्ति की पूजा आदि का यहाँ पर खुलकर ठोस विरोध किया है। उतना ही नहीं, यहाँ पर जो ऐसे बाह्य आडंबर में जो रचे पचे हैं ऐसे लोग कबीर जी को पागल मानते हैं। वास्तव में इस पद में रचना करके कबीर जी प्रस्तुत करते हैं, वास्तव में ऐसे जो बाह्य आडंबर में सबड़ते हैं ऐसे लोग ही पागल है। और इस पद में कबीर जी ने जो कुछ बात बताई है, मैं पद की पढ़ाई करके और आप सब छात्राएं अपनी किताबें खुली रखें। जिनके पास किताब नहीं है तो मैंने आपके ग्रुप में ही, आर्ट्स के ग्रुप में ही पीडीएफ टेक्स्ट बुक भेजी है, तो वो खुली रखे, हाथ में पेंसिल, नोट्स, पेन भी रखे, ताकि जो कठिन शब्द आएंगे वो उनकी भी नीचे रेखाएं करे, ताकि पर्यायवाची शब्द भी साथ साथ अच्छी तरह से प्रिपेयर हो जाए। तो चलो अपनी किताबें खुली रखें। उसके पहले मैं थोड़ा श्याम फलक बोर्ड पर मैंने जो कठिन शब्द लिखा है उसकी चर्चा करूं, ताकि अच्छी तरह से पद समझ में आ जाए। तो यहाँ पर है पहला ही शब्द है साधो मतलब सुनो, बौराना मतलब पागल, साची मतलब सत्य, मारन धावे मतलब मारने के लिए दौड़ते हैं, आत्म मतलब आत्मा, पसान मतलब पत्थर, तीर्थ मतलब तीर्थ यात्रा, मुरीद मतलब भय बताने वाला, मेहर मतलब मेहरबानी दया, सियाना मतलब चतुर, दीवाना मतलब पागल, जग मतलब दुनिया, मरम मतलब मर्म, व्रत मतलब व्रत, और आगे का है पीपर मतलब पीपड़े के जो वृक्ष है, पाथर मतलब पत्थर। तो चलो हम इस पद पढ़ेंगे। साधो देखो जग बौराना, उसका जो शीर्षक है उसके माध्यम से ही हमें 50 प्रतिशत इस पद अच्छी तरह से समझ में आ सकता है। साधो मतलब सुनो, देखो मतलब जुओ, देखो, जग मतलब दुनिया, बौराना मतलब पागल हो गई है। यहाँ पर कबीर जी कहते हैं कि किन किन बातों में रचे पचे रहकर उसमें घुसकर लोग बौराना मतलब पागल हो गए हैं। तो यहाँ पर बताते हैं, हम पढ़ेंगे। साधो देखो जग बौराना, साधो मतलब सांभळो, देखो मतलब जुओ, जग मतलब दुनिया, बौराना मतलब पागल हो गई है। सुनो देखो इस दुनिया किस किस बात में पागल हो गई है। साची कहो तो मारन धावे, साची मतलब सत्य बात, कहो मतलब कहो, मारन मतलब मारने, धावे मतलब दौड़ने को। हम जो किसी को सत्य बात कहते हैं तो हमको मारने दौड़ते हैं झूठे समझकर। झूठे जग पतियाना, झूठे मतलब झूठी, जग मतलब दुनिया, पतियाना मतलब पागल। हम जब झूठी कहते हैं तो हमारा पर सॉरी पतियाना मतलब विश्वास करते हैं, झूठी बात पर विश्वास करते हैं। हिंदू कहते हैं राम हमारा, हिंदू कहते हैं कि राम है हमारा है। मुसलमान रहमाना, मुस्लिम कहते हैं रहीम हमारा है, रहमाना मतलब रहीम। उसी तरह धर्म के नाम पर आपस आपस में झगड़े करते हैं। वास्तव में ईश्वर के दरबार में कोई भेदभाव नहीं है। आपस में दो लड़े मरतू है, आपस में मतलब आपस आसपास में, अरस परस दो मतलब बे, लड़े मरतु है लड़ते हैं, मर्म कोई नहीं जाना, मर्म मतलब मर्म, સાચો મર્મ શું છે કોઈ जानतू નથી, मतलब कोई भी व्यक्ति उसमें जो सत्य बात है वो जानते नहीं है। बहुत मिले मोही, बहुत मिले मतलब बहु મૈડા, मोही मतलब मतलब मने। नेमी धर्मी प्रात करे स्नाना, नेमी मतलब नियम, धर्म मतलब धर्म का बारे में ज्ञान देने वाला, समझाने वाला। बहु माणसों मुझे मिला मतलब बहुत आदमी मुझे नियम और धर्म के बात बताने वाले मिले। प्रात करे स्नाना, प्रात मतलब सवार के समय पर, सुबह के समय पर, स्नाना मतलब स्नान करते हैं। ऐसे लोग धर्म के बात में जो रचे पचे रहते हैं, ऐसे लोग बाह्य आडंबरी लोग ऐसे मानते हैं कि सुबह के समय पर जो पवित्र गंगा जैसी नदी में हम स्नान करें तो पवित्र हो जाता है, मतलब ऐसा नहीं, हम हमारी शरीर की स्वच्छता के लिए हम ऐसा करते हैं। आत्म छोड़ी मतलब आत्मज्ञान छोड़ी पत्थाने पूजे, सॉरी पसाने पूजे, पसाने मतलब पत्थर की पूजा करते हैं। यहाँ पर मूर्ति पूजा पर घोर विरोध किया है कबीर जी ने। तिनका थोथा ज्ञाना, खोखलू जो ज्ञान है उसका उसकी डींग मारते हैं। आसन भारी, आसन योग करते हैं, डींग धरी बैठे, झूठे झूठे डींग मारते हैं। मन में बहुत गुमाना, गुमाना मतलब अभिमान, मन में बहुत अभिमान रखते हैं कि मेरे पास तो बहुत ज्ञान के थोथा है, वास्तव में कुछ है नहीं उसके पास। वास्तव में जो सही होना चाहिए आत्मज्ञान वो भी उसके पास है नहीं। पीपर पाथर पूजन लागे, पीपर मतलब पीपड़ानु, पाथर मतलब पत्थर, पीपड़ानी पूजा करते हैं, हम भी हिंदू धर्म में करते ही है, साथ साथ पत्थर की भी पूजा करते हैं। तीर्थ व्रत भुलाना, तीर्थ मतलब तीर्थ, व्रत मतलब व्रत, तीर्थ करना चाहिए, व्रत करना चाहिए, हिंदू धर्म में है ही। वास्तव में ऐसा करने से हमारी बर्बादी होती है। माला फिरे टोपी पेरे, अलग अलग धर्म की माला पहनते हैं, टोपी पहनते हैं, छाप तिलक, अलग अलग धर्म के छाप और तिलक हम लगाते हैं हमारे कपाल पर। साखी शब्द गावत भूले, साखी शब्द आदि गाते हैं। आत्म खबर न जाना, वास्तव में सच्चा आत्मज्ञान क्या है, ईश्वर क्या है, वो जानते नहीं है। एक दृष्टि से देखिए तो हम किसी भी किसी भी व्यक्ति जो दुखी है उसका भला करे, दुख बांटे तो ही वास्तव में सच्चा आत्मज्ञान है या अच्छा कार्य है। घर घर मंत्र जो then फिरते हैं, घर घर अलग अलग मंत्र देने के लिए फिरते हैं। माला के अभिमाना और साथ साथ माया के अभिमाना, माला आदि बाह्य आडंबर तो करते हैं, तिलक करते हैं, छापा छापते हैं, साथ साथ वो माया के अभिमान में, गुमान में रत रहकर वो क्या करते हैं, उसमें मद मस्त रहते हैं। गुरुवा सहित शिष्य सब डूबे, गुरु के साथ शिष्य भी ऐसे बाह्य आडंबर में डूबे रहते हैं और वो दोनों ही डूबते हैं। अंतकाल पछतावा, दोनों को अंत में पछताने की बारी आती है। बहुत तक देखे, ये यहाँ पर कहते हैं कबीर जी कि बहुत देखे पीर ओलिया, अलग अलग धर्म के देवी देवता देखे, पढ़े किताब कुराना, अलग अलग धर्म के पुस्तकें भी पढ़ते हैं। करे मुरीद, हमें भय बताते हैं, कबर बतलाते, कबर में जाकर हमें अलग अलग प्रकार के धर्म के नाम पर भय बताते हैं कि ऐसा करने पर ऐसा होगा, ऐसा करने पर ऐसा होगा। उन्हों खुदा न जाना, वास्तव में ईश्वर क्या है वो स्वयं ही जानते नहीं है। हिंदू की दया मेहर तुर्कन की, हिंदू की दया मेहर मतलब मेहरबानी, तुर्कन की आ, मुसलमान की, दोनों घर से भागी है। वह करे जीव, मुसलमान है वो जीवित जो जीव है उस उसको हलाल करते हैं, वह झटका मारे तो हिंदू क्या करते हैं, झटका मारते हैं। वास्तव में यहाँ पर भी बाह्य आडंबर ही है। आग दो घर भागी, दोनों घर से आग भागी है। या विधि हंसत चलते हैं, ये लोग है मेरी बात पर हंसते हैं। हमको आप कहावे सियाना, सियाना मतलब चतुर, और अपने आप को चतुर मानते हैं यहाँ पर कबीर जी। ये सब बाह्य आडंबर, जाति पाति का भेदभाव, कुरिवाज अपने समय के, मूर्ति पूजा, अवतारवाद, ज्ञातिवाद आदि का खोलकर ठोस विरोध करके वास्तव में पागल कौन है उसके बारे में यहाँ पर बताया है। कहे कबीर सुनो भाई साधु, सांभळो सुनो, इनमें कौन दीवाना, वास्तव में पागल कौन है, मैं सच्चा ज्ञान देने वाले या इस बाह्य आडंबर में जो डूबे हुए हैं ऐसे लोग। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इस पद अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और मैं बहुविकल्प की थोड़ी चर्चा करूंगी, बाद में होमवर्क भी दूंगी और दूसरी बार भी ये जो वीडियो है बार बार पुनरावर्तन करूंगी और संपूर्ण पद की मैं टेस्ट भी लूंगी। चलो तो मूल्यांकन के लिए प्रिपेयर हो जाओ। कबीर के मतानुसार सच कहने पर जगत के लोग क्या करते हैं, तो उसका जवाब आता है मारने दौड़ते हैं। इनमें से किन लोगों का ज्ञान व्यर्थ है, तो उनका जवाब आता है जो आत्मज्ञान को छोड़ पत्थर की पूजा करते हैं। तीसरा है तुर्कों की क्या पहचान है, उनका जवाब आता है मेहर मतलब दया। अब एक एक मार्क्स के जो प्रश्न है उनकी मैं जवाब के साथ चर्चा करूंगी। पहला प्रश्न है जगत के लोग किस पर जल्दी विश्वास करते हैं, जो झूठे लोग हैं झूठी झूठी बात पर जो डींग मारते हैं उस पर हम विश्वास करते हैं। जिस पर विश्वास करना चाहिए सच बात उसको तो हम कहने वालों के सामने मारते हैं, झगड़ते हैं। हिंदू और मुसलमान आपस में क्यों लड़ते हैं, धर्म के नाम पर।
अंतकाल में कौन लोग पछतावा करते हैं? जो माया में लुप्त गुरु के साथ गुरु का मंत्र लेने वाले, जो माया में लुप्त होते हैं गुरु, उसका जो मंत्र लेते हैं वो शिष्य और गुरु दोनों पछताते हैं। हिंदू लोग की क्या पहचान है? तो आपको पहचानता ही है, मूर्ति पूजा, माला फिरना, यात्रा करना, तिलक छापा आदि जो करते हैं वो हिंदू धर्म वाले हैं, उनकी यह अच्छी पहचान है। और बाद में जो आपके पास किताब है ही, उनके पीछे जो दो मार्क्स के प्रश्न है, बड़े प्रश्न है, समानार्थी विरुद्धार्थी आदि जो व्याकरण है वो अपनी स्वाध्याय की बुक में नोट्स करना। अस्तु।